आज के समय में हर देश अपने आपको आधुनिक करने में लगा हुआ है चाहे वो देश की प्रगती का मामला हो या फिर हत्यारों की होड़ का ही क्यों न हो जिस तरह से माहौल बनता दिख रहा है ऐसा लगता है कि आने वाले समय में किसी देश की ताकत का अंदाजा उसके हत् हम आपको यह भी बता देगी भारत विश्ट कि हत्यार विक्रताओं की सूजी में चौथा सबसे तेजी से बढ़ता देश बन रहा है विश्व के सबसे बड़े हतियार खरीदार देशों में से एक है रूस, अमेरिका, फ्रांस और इसराइल से भारत बड़ी मातरा में हतियार खरीदता है 2013 से 2017 के बीच भारत ने विश्व की कुल हतियार खरीद में से 12 फीसे दी अकेले ही खरीदे थे लेकिन अब ये तस्वीर बदलने जा रही है हत्यारों की बिक्री में हो ये वृद्धी वैश्विक हत्यार बाजार में भारत के दखल और विदेश नीती को दिखा रही है वियतनाम के पीम मोदी के 2016 में हुए दौरे में भारत ने वियतनाम को 500 मिलियन डॉलर के डिफेंस लोन की पेशकश की थी इस सल वियतनाम को एर आकाश मिसाइल और सूपरसोनिक ब्रमोज मिसाल बेचने के लिए बाच्ची शुरू गई गई है और यहां हम आपको ये भी बता दे कि वियतनाम को प्रमोख हत्यार खरीदार बनाने के पीछे भारत की कोशिश चीन की चालाकियों से निपटने की भी है भारत जिन देशों का प्रमोख हत्यार विक्रेता है उनके साथ महातपूर्ण कूटनी देख और रणनितिक साज़दारी भी कर रहा है भागोलिक और रणनितिक लिहाद से भी ये सभी देश भारती विरेश निती का एहम हिस्सा है वियताम और मालदीव समुदरी सीमाओं की साज़दारी के लिए महातपूर्ण है सेशेल्स और अफगानिस्तान जैसे देश भारत की कूटनीतिक का हिस्सा है ये सभी देश या तो पाकिस्तानी सीमा से लगे हुए है या फिर हिन्द मासागर में चीन के दखल को रोकने के लिए भारत के सयोगी बन सकते है दोस्तों आपको वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेर करें आगे ऐसी खास खबर देखने के लिए मेरे साथ बने रहे है जै हिन जै भारत